नमस्कार साथियो एक बार आप सबका फेर से बहुत-बहुत सुवागत है आप सभी के अपनी यूट्योब चैनल डियर गुरुजी पर सुगाइस एक और वीडियो में आप सभी का सुवागत है यहाँ पर मैं जीके के 50 कोशन लेकर आया हैं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्डन से देखे कर सभी लोग जवाब देते हो भी चलेंगे आनंद मठ पुस्तक के लेखा कौन है आई होप यह कोशन में पहले आपको बता चुका हूँ आनंद मठ जो पुस्तक है यह सन्यासी विद्रोपल लिखी गई थी और भारत का जो राश्ट्री गीत है वो भी इसी पुस दुस्रा नाम क्या था धोधूपंथ कुश्चन और 1887 जो विद्रोव हुआ था उसमें कानपूर से कहां से कानपूर से नहोंने नित्रुत किया था बहुत इंपॉर्टन है ये कई आपका कानपूर वाला यह पूछा रहाता है अगला कुशन कहा रहा है कि बाल, पाल और लाल ये जो हैं प्रमुख नेता थैं किस दल के फटाफट जवाब देते हूँ चलेंगे यहाँ पर याद रखेगा भाया बाल है पाल है और लाल है तो याद रखिए कि कॉंग्रेस दल के गरम दल के नेता थे यानि कि option number जो इसका D है कॉंग्रेस पार्टी के गरम दल वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा अगला question देखिए आप से यहाँ पर क्या कह रहा है कि Pakistan नाम जो है किसने गढ़ा था बहुत ही अच्छा question है सभी लोग जवाब देंगे यहाँ पर इसका पाकिस्तान नाम जो है किसने गढ़ा था जवाब देखिए question number आपके यहाँ पर 4 है जवाब देखिए आना शुरू हो गया है तो 4 का जो correct answer आपका क्या हो जाएगा तो पाकिस्तान के अगर हम बात करते है तो इसको जो है चौधरी रहमत अली यहाँ पाकिस्तान नाम किसने गढ़ा था तो चौधरी रहमत अली ने गढ़ा था और इसका जो option number D है इसलिए यह correct हो जाएगा चौधरी रहमत अली Cambridge University के विद्यार्थी थी अगला question रहे कि भारत सेवक समाज की अस्थापना किसने की फड़ा फड़ यहाँ पर सभी लोग जवाब देंगे बहुत ही ज़्यादा important question है जितने भाई बैन यहाँ पर जुड़े हुएं सभी लोग जवाब देते हो चलेंगे जो गोपाल कृष्ण गोखले थे मात्मा गाधी जी के राजनीतिक गुरू भी थे तो याद रखे दोस्तों यहाँ पर इन्हों ने भारत सेवक समाज की अस्थापना की थी आगला question देखिए आपसे क्या करा है कि गांधी जी ने अखिल भारती अस्तर पर सत्यागरा अंदोलन किस वर्स में आरम किया था तो याद रखें दोस्तो, 1919 में, यानि कि 1919 में दोस्तो, गाजी जी ने अखिल भारती अस्तर पर सत्याग्रा अंदोलन जो ही स्टार्ट किया था क्वेशन नमर साथ है, सभी लोग फटा-फट यहाँ पर जवाब देंगे, बहुत ही जाद अच्छा क्वेशन है कि बारदोली सत्याग्रा निमलिखित में से किस वेक्ति से जुड़ा है बारदोली सत्याग्रा के बारें पूछा गया है यहाँ पर इसकान पही है सरकिता है on the near point that comes the कि खाध्य प्रोटीन के 2 सबसे प्रमुख्ध या सबसे सम्रिध शरूत कौन से है सबसे समरिध का मतलब कarina हो था सबसे ज्यादर इसमें हो तो ङहाँ खाध्य प्रोटीन की बात हो रही है तो याद रखेएगा खाध्य प्रोटीन की बात करते हैं तो सबसे जादा तो सोयबीन सबने सुनी रखा है उसके लाव मुंगफली तो सोयबीन और मुंगफली में सबसे जादा जो है प्रोटीन होता है आप यह मान के चलिए सोयबीन हो गया मुंगफली हो गया एक आधी कप में आप 15 ग्राम तक प्रोटी सभी साथी देते हुए चलेंगे तो क्वेशन नमर 9 के हम बात करते हैं तो याद रखेगा यूरो क्रोम बहुत ही इंपॉर्टन क्वेशन है यूरो क्रोम की मौजूदवी की करण मूत्र का जो रंग होता है वो आपका यलो यानि की पीला कलर का होता है अगला कोशन देखे क् क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है तो सर हमफ्री डेवी ने किया था किस पर मैं लिख देता हूँ वर्तनी के साथ जिसे आप लोग गलत ना करो हम फ्री होता है हम फ्री डेवी ने किया था ठीक है ये डा है भाई डेवी ने किया था 1909 में इसकी खोज हुई थी अगला कोशन देखी क्या करा है कि पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होता है चल तो पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है मूल भाग से ठीक है पौधे का जो मूल भाग होता है वो वेसेटलि आपकी और जमन महीं है है ध्यान से देखेगा कोईशनमर आपके यहां पर 12 कह रहा है कि वर्ड ट्रेड सेंटर पर आतंगवादी हमला कब हुआ था चलिए भाई कोईशनमर 12 बहुत ही फेमस यह हमला हुआ था और आप सभी को इसके बारे पता है पुरी दुनिया जो है जानती है चलिए वर्ड ट्र को वर्ड ट्रेड सेंटर की बात हो रही है तो इस सेंटर पर आतंगवादी हमला कब हुआ था यह हमला सभी को पता है 2001 में हुआ था बट याद रखिएगा 11 सितंबर 2001 यह डेट भी याद रखिएगा क्योंकि यहां पर देख सकते हैं डेट के साथ ही दिया गया था तो आप दो भारती सनो विधान में 25 से 28 के घर बात करते हैं 25 जिकर किया गया है जहां पर धार्मिक सस्वतनतरता की बात हुई है और धार्मिक सस्वतनतरता को लेकर के 25 से लेकर 28 आपको देखने को मिल जाएगा आगला कोशिन देखी क्या कह रहा है कि भारति यह सान के इकॉडिंग भारत एक कैसा देश है बताए सर भारत धर्म निर पेच जाती विसेश या वर्ग विसेश या धर्म साब पेच तो भारत ये सनमधान के कॉर्डिंग भारत एक धर्म निर पेच राजी धर्म निर पेच देश है तो आपस नमब जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल अच्छा कई बार एक कोईशन पेपर में आता है कि यह जो शेकुलर सब्द है यह कब जोड़ा गया था तो 1978 इस में जोड़ा गया था जो आपका 42 सनविधान संसोधन हुआ था यह बहुत जादा important question है सेकुलर वाला अगला question देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भारतिय सनविधान की उद्देशिका में पंथ निर्पेच सब्द किस सनविधानिक संसोधन के दबार जोड़ा गया है पंथ निर्पेच सब्द चलिए सर अभी मैंने आपको सेकुलर के बारे में बताया अभी यहाँ पर पंथ निर्पेच सब्द के बारे में पूछा गया है तो याद रखिए कि दूस्तों जो आपका बैलिसवा सनविधान संसोधन हुआ था उसमें ही पंथ निर्पेच राष्ट की ए घंड़ता यह सब्द आपके जोड़े गये थे तो यहाँ पर बैलिसवा सनविधान संसोधन जो आपसन नमबर B है वही यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा अगला कोश्चन देखिए क्या कह रहा है कि भारत के विदेशी नीत का मूल सिध्धान्त क्या है भारत के विदेशी नीत का मूल सिध्धान्त क्या है चले भी अकोशन, अब आपका 16 है जवाब देखिया आना सुरू हो गया है तो याद रखे ये गुट निर्पेच्च्चता भारत के विदेशी नीत का जो मूल सिधानत है वो गुट निर्पेच्छिता होता है भी या गुट निर्पेच्छिता का अर्थ क्या होता है गुट निर्पेच्छिता का मतलब होता है कि किसी मुद्दे के सम्मंद में उसकी योगिता तथा भारत के हितों पर इससे पढ़ने वाले चलिए sir question number 17 है सबी लोग जवाब देते हूँ चलेंगे जंग से बचाने के लिए लोहे से बने पाइपों की पाइपों पर जस्तिकी प्रचणानी को क्या कहा जाता है तो याद रखेंगे दोस्तों इसको कहा जाता है यसदी करण बहुत ही ज़्यादा important question है क्या कहा जाता है ठीक है आगला question देखेंगे आपसे क्या कह रहा है कि कंपडों तथा बरतनों को साफ करने के लिए प्रियुक्त्र डिटर्जेंट में क्या होता है जो डिटर्जेंट प्रियुक्त क्या रहता है उस में क्या होता है question तो याद रखे दूस्तों इसमें बिसिकली आपका होता है sodium carbonate ठीक है क्या होता है आपका sodium carbonate होता है तो option नमबर जो इसका B है वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा इसका रासारी शूत्र होता है na2 co3 ठीक है अगला question देखें कहरा है कि polythene बनता है question 19 है सबी लोग जवाब यह चलेंगे polythene जो है बनता है किस से बनता है question 19 जवाब देखें यहाँ पर आना शुरू हो गया है तो यह polythene दो पदार्थों से बनता है एक आपका होता है एथलीन और एक आपका होता है वेंजिल डिहाइड इसके मिस्रर से बनता है उच्छिदाप पर तो option नमबर जो इसका A है एथलीन वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला question देखिए क्या कह रहा है कि vitamin B2 का अन्या नाम क्या है vitamin B2 का अन्या नाम बताईए फटा फट जवाब देते हुए सभी साथ ही यहाँ पर देते हुए चलेंगे vitamin B2 तो याद रखें तो सो vitamin B2 के अगर किसे अपना राजनीति गुरु कहते थे बाल गंगँदर तिलग जो है किसे अपना राजनीति गुरु कहते थे ये question पूछा गया है तो भाईया question number हम बात करते हैं कीस के बारे में तो बाल गंगँदर तिलग स्वामी विवेका नंद जी को किसको दोस्तों स्वामी विवेका नंद जी को अपना गुरु मानते थे चलिए अगला कोशन देखी क्या कह रहा है कि भूदान आंदोलन किसने स्टार्ड किया था भूदान आंदोलन जो है किसने प्रारम किया था क्वेशन नमबर बाइस है, बाइस का जवाब जो है क्या हो जाएगा, बाइस का जो करेक्ट टैंसफर है आपका हो जाएगा, बिनोबा भावे, यह उस तो अंदोलन जो है, संत बिनोबा भावे द्वारा 1951 में स्टार्ड किया गया था, और यह स्वैक्षिक भूमी सुधार अंदोलन था, और बेसिकली बहुत ही ज़्यादा, सक्सिर यह माल सकते हैं कि लोगों ने भी इसका सपोर्ड किया था, बहुत सक्सिर अंदोलन था यह, अगला कोशन रेकि कह रहा है कि आजाद हिंद फॉज का गठन जो है कब हुआ था, आजाद हिंद फॉज, बताइए सर इसका जो गठन है कब हुआ था, आजाद हिंद फॉज की अगरम बात करते हैं, देखें, यहाँ पर एक काफी लोगों को कनफ्यूजन रहता है, बड़ मैं आपक क्लियर कर देना चाहूंगा, 1942 में हुआ था, भारत को अंग्रेजों की कबजे से स्तोतन कराने के लिए आजा जीवन का आधार है, बिल्कुल सही, यहाँ पर ऑप्सन पर पर जीवन का अधार है, यह कोई राजनीती का दिकार नहीं होता है, तो ऑप्सन नमबर जो इसका भी है, वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, चलिए 25 नमबर कोशन पर आते हैं, तो कह रहा है कि सन्विधान का आ लागू होता है, सन्विधान का जोन उच्छे 370 है, आप सभी को पता रहा है किस राजे पर लागू होता है, सभी को पता आप तो हट गया, 370 जो है आपका जमु और कास्मीर पर लागू होता है, और आप सभी को पता था कि इसी के तहर इसको विशेस राजे का दर्जा दि तो याद रखे दोस्तों मूल अधिकार जो है भारती सन्विधान के भाग तीन में ठीक है भाग तीन में अनुछेट की बात करते हैं तो बारा से लिकर के पैर दिस तक जो है आपका इस थापिक किया गया है अगला कोशन देखिए आप से आपर क्या गया है कोशन नंबर 27 के अगरम बात करते हैं ध्यान से देखिए कि भारत के सन्विधान में सामिल राजी नीती के निर्देसक सिध्धानतों की अवधार्णा किसके सन्विधान से ली गई है ऐसक दी है आयलरेंड वो यहां पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा 28 नंबर कॉशन देखिए बहुत ही आस इत्री दरोब है वो क्या हो जाएगा कोईशन नमबर 28 है सभी लोग जवाब देती हो चलेंगे तो याद रखेंगे तो अगर हम बात करते हैं एड्स के बारे में AIDS इसका फुल फॉर्म होता है एक्वाइड इम्म्यूनो डिफिसींसी सिंड्रोम यानि कि ऑप्सन नमबर जो लोग ध्वनी को मापते हैं डेसिबल जो मापक होता है वो सून्य से स्टार्ट होता है और यह सून्य 10 डेसिबल 15 डेसिबल एक डेसिबल दो डेसिबल इस तरह से आपको जो है इसका मापक जाता है अगला कोईशन देखे कह रहा है कि 2011 की जनगरना के एकॉर्डिंग भारत अखिल भारत स्थर पर लिंगा नुपात है लिंगा नुपात के वारे मैं कई आप से पेपर में पूछा जाचुका है चलिए बहाई जवाब यहां पर हो जाएगा 943 थीक है 2011 की जनगरना हुई थी यह वो लिंगा नुपात जो है 943 है अखिल भारत अस्थर पर अगला कि निम्दिखित में से किस में परियाप्त मातरा में विटामिन सी होता है विटामिन सी सभी को पता है अभी तो जब से करोना है तब तो तब से और सभी को पता ही चल गया होगा कि जो खटी चीजे होती है जिसी नीबू हो गया आवला हो गया इनसे में जो होता है सबसे ज्या को जोडने के काम में आता है अगला कोशन देखे कह रहा है विटामिन बी की कमी से क्या होता है बहुत ही अच्छा कोशन है विटामिन बी की कमी से क्या होता है चले विए कोशन नमर 33 है जवाब देखें यहाँ पर आना शुरू हो गया तो विटामिन बी की बात करते है तो इस नाम दिया गया है प्रकास संसलेशड के समय प्रकास संसलेशड क्या होता है कैसी क्रिया होते है जिसमें पौधे जो होते हैं अपने हरे रंग वाले अंग जितने होते हैं जिसे पत्ती हो गया उसके द्वारा सूरे के प्रकास की उपस्तित में वायू से कार्बन डायकसाइड तथा भूमी से जल लेकर के जटिल कार्वनिक खादपदार जैसे कार्भो हाइड़ेट का निर्मार करते हैं और CO2 जो है ऑक्सीजन और CO2 गई जो है बाहर निकालते हैं तो सिंपल साब का याद रखेगा तो यहाँ पर कार्वनिकलने वाली गैस को क्या कहते हैं तो याद रखेए दूस्तों ऑक्सीजन गैस बाहर निकालते हैं तो और जो इसका भी है वह यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखिए आप से क्या कह रहा है कि इस पेड की छाल मसाले की रूप में प्योग की जाती है कौन से पेड की छाल हम लोग मसाले की रूप में प्योग करते हैं बताएगे फटा फट जवाब देते हो चलेंगे तो याद रखे दोस्तों दाल चीनी जो है यह बिसिकली आप यह जान के चलो कि साउथ इंडिया मे बहुत जाद आपको देखने को मिलता है दाल चीनी लोग खाते भी है और इसके छाल जो होती है मसाले की रोप में प्रियोकी जाती है एक मसाला होता है अगला कोशन देखिए कहरा है कि जीवास्म किस प्रकार के सैल में पाई जाती है जीवास्में बटाएगे घवासमकॉंंगरेजी में हम लोग lexron कहते हैं और इसका संबन जो होता है कि से होता है वह बहुत बहुत पहले जब जो चैक्टमों में योग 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 जो दबे हुए मतलब होते हैं वह बात में एधन बन जाते हैं बिसिकली वही होता है तो याद रखे हैं कि प्रकार के सेल में पाई जाती है तो ये परतदार सेल में पाई जाती है तो option number जो इसका B है परतदार का मतलब होता है भूपरपटी सेल में पाई जाती है ठीक है 37 का जवाद दीजे सर जुआर भाटा की उत्पत्ती का रीजन क्या होता है जुआर भाटा की उत्पत्ती का जो खार कि बहुर्ट है कानूनी अधिकार होता है कि पुराड़ों की संख्या कितनी है बताइए सर कितने पुरान हैं अगला कोशन चहे रहा है कि कौन सा वेद अनसता गद्य रूप में भी रचित है बताइए सर गद्य रूप में भी कौन सा जो वेद आपका रचित है तो याद रखे अंसत्ता बोला गया ने कि अंसत्ता भाग तो 40 का जो correct answer आपको हो जाएगा यजुरवेद ठीक है हिंदु धर्म में 4 ग्रंत है और रिगवेद रिगवेद होता है यजुरवेद होता है थुरवेद होता है सामवेद होता है ठीक है अगला question देखिए आप से यहाँ पर क्या कह रहा है कि उजयन का प्राची ने नाम क्या था question number आपका 41 है यहाँ पर इसका जो correct answer आपका क्या हो जाएगी यहतने भी साथ ही जुड़े हुए है सभी लोग के जवाब यहाँ पर आने चाहिए उजयन का प्राची नाम क्या था तो उजयन का जो प्राची नाम था वो अवंतिका था ठीक है तो अवंतिका option number जो इसका A है वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएगा अगला question देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि मिनाच्छी मंदिर जो आपका कहाँ पर इस्थित है मिनाच्छी मंदिर जो आपका कहाँ पर इस्थित है चलिए मिनाच्छी मंदिर, मिनाच्छी अम्मा मंदिर या देवी पारवती और भगवान सिव जी को समर्पित है ये मंदिर और ये आपका मदुराई में इस्थित है कहाँ पर दूस्तों मदुराई में इस्थित है तो option number जी इसका भी है वो यहाँ पर बिल्कुल correct हो जाएग अगला question देखे कह रहा है कि अनवर ए सुहेली गरंथ किसका अनुवाद है बताईए अनवर ए सुहेली गरंथ जो है किसका अनुवाद है जब आद देखें यहाँ पर 43 का आना शुरू हो गया है तो याद रखें दोस्तों यह जो है अनवर एसुहली ग्रंथ जो है पंचित अंतर पंचित अंतर सभी को पता है और यह अनवर एसुहली बिसिकली फार्सी में इसका अनवाद किया गया था और इसके अनवाद को अगबर ने करवाय था ठीक है तो आपसर नमर जो इसका ए है वहाँ पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोश्यन देखिया आपसे यहां पर कह रहा है कि नीती आयोग का पदेन अध्यक्श कौन होता है नी पर आपकर 34 है जब आप देखिया आप आना शुरू हो गया तो यह नीतियायोग का जो पदेन अध्यक्ष होता है बिसिकली नीतियायोग पहले योजनायोग के नाम से इसको जाया जाता है अब नीतियायोग हो गया है NITI NITI National Institute for Transforming India तो इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो भारत के प्रदानमंत्री होते हैं तो उप्सन नमर जो इसका C है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखी कहरा है कि भारत में फेरा का स्थान ले लिया है बदाए सर फेरा का जो प्ले से किसने ले लिया है चलिए फटा-फट यहां पर जवाब देते हो चलेंगे तो याद रखिए कि पहले एक था फेमा जो की सन 2020 में प्रभाव में आये था और फेमा का उद्देश से था देश में विदेशी भुकतान और ब्यापार को बढ़ावा देना इसको बाद में फेरा बोल दिया गया तो यहां पर फेमा जो आप्सन नमर ए है अगला कोशन देखिए कि बिस्व की सबसे जोड़ी जलसंदी कौन सी है कोशन नमर 46 है फटाफट जवाब देते हो चलेंगे तो 46 का जो करेक्ट अंसर आपका क्या हो जाएगा तो याद रखें दोस्तो डेविस जलसंदी ठीक है बिस्व की जो सबसे चोड़ी जलसंदी है वो आपकी डेविस जलसंदी है अगला कोशन देखिए आप से हाँ पर क्या कह रहा है अच्छा ये डेविश जलसंदी जो है किसको इसको अलग करती है तो याद रखेए कि ये जो जलसंदी है डेनमार्क को बफिन दीप से अलग करती है बफिन दीप बेसिकली कनाडा की बात हो रही है अगला कोशन देखिए आप से यहां पर क्या रहा है कि काला सागर किस देश के दछझड में इस्थित है काला सागर जो है किस देश के दछझड में इस्थित है जो मुझे रीज दो Zach opinion driven आपन अधारी घ्र कोरिक्शन क्या कया अग्ला कोईशन warrior G professionally कि काला आप मुझे === कोईशन नमर आपके यहां पर 48 है जब आद देखिए यहां पर आना शुरू हो गया है तो याद रखे दूस्तों बोस्तों वाना ठीक है ऑपसर नमर जो इसका डी है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा बोस्तों वाना चले भईया आते हैं अगले कोईशन पर तो अ सब्सक्राइब करें तो याद रखेगा इसका जो आविसकार है 1989 में हुआ था और इसका अविसकार किया था टिम बर्नर्स ली ने तो यहां पर ऑप्सन नमर जो इसका डी है वो यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा तो यह रहे आज के कुछ इंपॉर्टन कोश्चन व अब जाएगा तो आज की दूटन से इतना इविक लिए बाबाइ टिक केर जैहिंद जैभारत मिलते हैं आँ सबीज वीडियो में करें